Hello welcome to BE BANKER this Sanjeev. स्वागत दोस्तों हमारे चैनल बी बैंकर में। स्वागत इस वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे बेसिक से English. जी हाँ दोस्तों, सीख रहे हैं बेसिक से English और इस क्लास में हम लोग कवर करेंगे आम बोलचाल के वाक्य। कुछ ऐसे वाक्य जो वार्तालाप के दौरान, कॉन्वर्सेशन के दौरान सबसे ज़्यादा इस्तेमाल में आते हैं, उन सभी वाक्यों को सीखेंगे इस वीडियो में। बने रहिए वीडियो के अंत तक। चलिए शुरू करते हैं। और जो लोग नए हैं हमारे चैनल पर उनके लिए बता दूं कि हमारे चैनल पर चल रहा है बेसिक spoken English क्लास और इस क्लास में हम लोग English सीखते हैं बिल्कुल जीरो से, बिल्कुल बेसिक से। क्लास आती है हर रोज शाम साढ़े नौ बजे। जुड़ जाइए इस क्लास से। जुड़ने के लिए क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, साथ ही बेल आइकन दबाना है। जैसे ही बेल आइकन दबाएंगे क्लास आएगी, आपके मोबाइल पे मैसेज आएगा ये क्लास जो है आ चुकी है। आप सीधे सीधे इस दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे सिर्फ और सिर्फ व्हाट्सएप करके भी हमारे क्लासेस से जुड़ सकते हैं। एंड वीडियो को लाइक करना मत भूलिए माय फ्रेंड, बिकॉज वीडियो जो है हमेशा की तरह टॉप क्लास ए वन धांसू है। So must like the video. चलिए शुरू करते हैं, लेते हैं पहला वाक्य। पहला वाक्य है सब कुछ कैसा चल रहा है। यह एक प्रश्न है, सब कुछ कैसा चल रहा है मेरे भाई। How is everything going. Next is मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ या मैं आपसे मिलना चाहता हूँ। I want to see you. दोस्तों यहाँ पे सी की जगह मीट भी लगा सकते हैं, M double E T meet. I want to meet you. Next is मेरे पास आपके लिए बुरी खबर है। मेरे पास आपके लिए बुरी खबर है। कहते हैं ना दोस्तों कि एक बुरी खबर है यार, I have bad news for you. I have bad news for you. दोस्तों यहाँ पे I have a bad news नहीं लगाएंगे क्योंकि न्यूज़ के साथ ए या एन नहीं लगता है। हालांकि मैंने हमेशा से कहा है कि spoken english में थोड़ी फ्रीडम मिलती है हमें, थोड़ी आज़ादी मिलती है। ए एन कभी कभार लगा भी सकते हैं, ए एन द, और कभी कभार ए एन द हटा भी सकते हैं। जैसे चाहें तो आप बोल सकते हैं I have a bad news for you, ठीक है, तो ये चलेगा। बट हाँ, करेक्ट जो है I have bad news for you होगा। अगला है मेरी तो किस्मत ही खराब है, मेरा तो नसीब ही खराब है। I have bad luck, I have bad luck. अगला है बेतुकी बातें मत करो, बेमतलब की बातें मत करो, बेकार की बातें मत करो। English होगी don't talk absurd things, do not talk absurd things. A B S U R D, absurd का मतलब बेतुका, बेकार का, बेमतलब का। अगला है हालांकि आप इसे देखते हैं, भले ही आप इसे पैसे मत दीजिए बट आप इसे देखते हैं। However you look at it, however you look at it. Next is हालांकि आप शोर मचा रहे हैं, देखिए आपको शोर नहीं मचाना चाहिए, है ना। However you are making noise. दोस्तों हालांकि का अंग्रेजी ऑल्दो भी होता है, A L T H O U G H, मैंने आपको पहले ही भी क्लासेस में बताया है, ठीक है। और हाउएवर का एग्जैक्ट मतलब होता है तथापि, तब भी, फिर भी, ठीक है। तो ये यूजेस के हिसाब से, सिचुएशन के हिसाब से आप इसको बदल सकते हैं। और however you are making noise भी सही है, although you are making noise भी सही है। अगला है आजकल मेरे लिए बहुत बुरा चल रहा है, आजकल मेरा टाइम ठीक नहीं चल रहा है, तो क्या बोलेंगे? Nowadays is going bad for me, nowadays is going bad for me. Nowadays का मतलब आजकल।
मेरे राय में, मेरे ख्याल में, English होगी in my opinion, in my opinion, O P I N I O N, opinion. Next is यदि आप मुझसे पूछें तो, यदि आप मुझसे पूछें तो, दोस्तों ये वाक्य का एक आधा सीक्वेंस है, आधा जो है वो वाक्य के ज़रूरत के हिसाब से अलग-अलग हो सकता है। If you ask me, यदि आप मुझसे पूछें तो। नेक्स्ट इज जिस तरह मैं इसे देखता हूँ, जिस तरीके से मैं इसे देखता हूँ, मेरी राय में, मेरे ख्याल से कुछ और ही बात है, है ना। देखता हूँ मतलब ये देखने वाला देखना नहीं है, है ना, किसी सिचुएशन के हिसाब से। जैसे मान लीजिए आप किसी क्रिकेट मैच की गॉसिप कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, तो मान लीजिए आप कुछ सोच रहे हैं, ठीक है, आपके ख्याल में किसी और टीम की विजय होने वाली है, तो आप कहते हैं जिस तरीके से मैं इसे देखता हूँ, the way I see it, the way I see it, okay. Next is मुझे लगता है, मुझे लगता है कि ऐसा ऐसा होने जा रहा है, तो ये वाक्य का आधा सीक्वेंस है, है ना। It seems to me, it seems to me. अगला है जहाँ तक मैं देख सकता हूँ कि ऐसा होने वाला है, है ना, जहाँ तक मैं देख सकता हूँ, फिर अगेन से यहाँ पे देखने वाला देखना नहीं है, जहाँ तक मतलब मुझे मतलब एक अनुमान लगाना नहीं होता है, तो कहते हैं ना हम लोग, जहाँ तक मैं देखता हूँ ना कि ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा है, as far as I can see, as far as I can see. Next is जहाँ तक मेरा संबंध है, मैं तो पार्टी में आ रहा हूँ, तुम लोग आओ या ना आओ, है ना। तो ये देखिए कुछ ऐसा है, as far as I am concern, concern का मतलब संबंधित होना, कंसर्न का मतलब संबंधित होना, C O N C E R N, okay. Next is मैं दिल से ऐसा मानता हूँ, आई ऑनेस्टली बिलीव दैट, मैं दिल से ऐसा मानता हूँ। नेक्स्ट इज मेरे नज़रिए से, अगर आप मेरा नज़रिया देखेंगे तो मेरे नज़रिए से, in from my point of view या in my point of view, यहाँ पे दोनों ही यूज़ कर सकते हैं, in my point of view, from my point of view, मेरे नज़रिए से। नेक्स्ट इज व्यक्तिगत रूप से मुझे ऐसा लगता है, पर्सनली मुझे ऐसा लगता है, तो personally I think, personally I think, okay. Next is मैं इस ओर ध्यान खींचना चाहूँगा, भले ही आप लोग सभी बिंदुओं पर देख रहे हैं बट इस बिंदु की ओर मैं आपका ध्यान खींचना चाहूँगा। I would like to point out that, I would like to point out that, मैं इस ओर ध्यान खींचना चाहूँगा। मेरे अनुभव से, अगर मेरा एक्सपीरियंस की बात कीजिए, अगर मेरे एक्सपीरियंस की आप बात करें तो मेरे अनुभव से, in my experience, in my experience. Next is I have observe that, मैंने देखा है, मैंने इसे महसूस किया है, मैंने गौर किया है, मैंने इसको एनालाइज किया है, ठीक है। तो क्या English होगी, I have observe that. Next is मैं श्योर नहीं हूँ, मैं निश्चित नहीं हूँ, लेकिन I am not sure but, I am not sure that, ठीक है। दैट का मतलब की होता है, तो अगर की लगाना हो वाक्य के अंत में तो I am not sure that.
नेक्स्ट इज इस पर मेरी मिली जुली राय है। इस पर, ये जो पॉइंट की बात आप कर रहे हो ना, इस पर मेरी मिली जुली राय है। I have mixed opinion on this, I have mixed opinion on this. Next is इस मामले में मेरी कोई राय नहीं है। अरे इस जो मामले की आप डिस्कस कर रहे हैं, जिस टॉपिक की आप बात कर रहे हो, इसमें मेरा कोई ओपिनियन ही नहीं है। I have no opinion on this matter. I have no opinion in this matter भी बोल सकते हैं, ऑन दिस मैटर भी बोल सकते हैं, दोनों ही करेक्ट होने जा रहा है। ओपिनियन का मतलब विचार, ओपिनियन का मतलब विचार। मेरा विचार ही नहीं है इस पर, मेरा कोई इसमें थॉट ही नहीं है, मेरा कोई इसमें सोच ही नहीं है, ठीक है। I have no opinion in this matter. Okay my friend, तो इस क्लास में इतना ही रहेगा। उम्मीद करता हूँ आप समझ चुके हैं। दोस्तों इस क्लास में हम लोगों ने जो भी चीज़ें डिस्कस करी, जो भी चीज़ें आपको मैंने बताया, ये वाक्य का लगभग आधा सीक्वेंस है। आधा जो है वो सिचुएशन के हिसाब से, परिस्थिति के अनुसार, वाक्य की ज़रूरत के अनुसार आप कुछ भी लगा सकते हैं, है ना। बहुत ही महत्वपूर्ण है, ज़रूर से ज़रूर इसको याद कर लीजिए, ध्यान से इसको रखिए, नोट जरूर कीजिए माय फ्रेंड। एंड uh, जहाँ तक आपको पता है कि हमारी ई बुक है, ई बुक अगर आपकी इच्छा हो तो आप ले सकते हैं। कंप्लीट स्पोकन पैकेज है, इसको लेने के लिए क्या करना है, इस दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर व्हाट्सएप करना है। आप सीधे सीधे हमारे website BE BANKER dot in पर जाकर के भी आप इसे प्राप्त कर सकते हैं। और इस ई बुक के बारे में बता दूं, ये नए ज़माने की डिजिटल बुक है। इसे सिर्फ और सिर्फ आप मोबाइल पर, कंप्यूटर पर तथा टैब पर पढ़ सकते हैं। आप इसकी प्रिंट आउट, जीरोक्स या फोटोकॉपी भी निकाल सकते हैं। इस बुक में टोटल 500 प्लस कलरफुल पेजेस हैं एंड 55 प्लस टॉपिक है। कंप्लीट स्पोकन पैकेज है जिसमें sentence formation, daily life sentence, word meaning, newspaper reading, conversation lab, सब कुछ को सम्मिलित किया गया है और एक कंप्लीट पैकेज है। अगर आपके पास वक्त की कमी हो तो आप इसे ले सकते हैं। आप हाउस वाइफ हो सकते हैं, आप एक स्टूडेंट हो सकते हैं, आप एक वर्किंग पर्सन हो सकते हैं। अगर वक्त की कमी ना हो तो आप सीधे-सीधे वीडियो, इसी पे बेस्ड हमारा वीडियो भी है, वीडियो को देखकर भी सीख सकते हैं। बट अगर वक्त की कमी हो तो आप इस बुक को ज़रूर ले सकते हैं। ये बुक आपके लिए तब बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। Okay my friend, thank you so much for watching. बने रहिए ऐसे ही ऑसम वीडियोस के लिए बी बैंक के साथ। Be with BE BANKER, empowering life through knowledge. All the best, happy learning.